क्वेश्चन नंबर 11 अगर हम क्वेश्चन नंबर 11 को यहाँ पर देखें तो क्वेश्चन नंबर 11 बहुत ही एक सिंपल सी लैंग्वेज हमें दी है, लेकिन ये क्वेश्चन एक तरह से जो अब तक हम करते आए थे वहाँ तो हम एक ही बार एन कैलकुलेट कर रहे थे, यहाँ पर हम एन दो बार कैलकुलेट करेंगे एक तरह से। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ लेते हैं, फिर देखते हैं हम किस टाइप से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हैं। लाइक क्वेश्चन हमारे पास है which term of the A P three comma fifteen comma twenty seven comma thirty nine, ये हमें एक ए पी गिवन है, will be one thirty two more than its fifty fourth term. यानी कि ये जो ए पी है that is three fifteen twenty seven thirty nine, इस ए पी में फिफ्टी फोर्थ टर्म कुछ ना कुछ आएगी। उस फिफ्टी फोर्थ टर्म में हम वन थर्टी टू जोड़ें तो वो कौन से नंबर की टर्म होगी ये हमें बताना है। ये इस क्वेश्चन की लैंग्वेज है। सो, इसके लिए सबसे पहले हमें ए डी ये सारी चीज़ें तो चाहिए होंगी। तो ए हमारे पास यहाँ पे क्लियरली आपको दिखेगा कि थ्री है। डी जब आप फिफ्टीन में से थ्री माइनस करोगे, यानी कि फिफ्टीन सब्ट्रैक्टेड बाय थ्री करोगे, तो यहाँ पर डी आपका आ जाएगा ट्वेल्व। नेक्स्ट अगर हम सबसे पहले फिफ्टी फोर्थ टर्म कैलकुलेट करें, क्योंकि क्वेश्चन में हमें सबसे पहले फिफ्टी फोर्थ टर्म कैलकुलेट करनी होगी, तो ए फिफ्टी फोर जो है वो हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा ए प्लस फिफ्टी थ्री डी, और ए प्लस फिफ्टी थ्री डी यानी कि ए यानी कि ए की वैल्यू है यहाँ पर three plus fifty three multiplied by twelve. So यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा three plus six hundred thirty six. So इसके बाद ये होगा सिक्स थर्टी नाइन। यानी कि पहली बात तो हमें ये पता है कि हमारी जो फिफ्टी फोर्थ टर्म है वो है सिक्स हंड्रेड थर्टी नाइन, लेकिन क्वेश्चन में ये कहा गया है कि इस फिफ्टी फोर्थ टर्म में जब हम वन हंड्रेड थर्टी टू ऐड कर देते हैं तो वो कौन सी टर्म होगी, हमें ये बताना है। तो हम इसे सिंपल फॉर्म में कर सकते हैं, वैसे इसे कहीं और तरीके से भी करा जा सकता है इस टाइप के क्वेश्चन को, लेकिन हम सिंपलेस्ट फॉर्म करते हैं। लाइक अगर हम सिक्स थर्टी नाइन में डायरेक्टली अब वन हंड्रेड थर्टी टू ऐड कर दें, दैट इज़ वन थर्टी टू अगर ऐड कर दें सिक्स थर्टी नाइन में, तो हम डायरेक्टली देखेंगे कि जब हमने ऐड कर दिया तो ये जो वैल्यू है ये आ जाएगी हमारी सेवन सेवेंटी वन, और सेवन सेवेंटी वन हमें बताना है कि कौन सी टर्म होगी इस एपी की, यानी कि उस एपी में ये जो सेवन सेवेंटी वन हमने यहाँ पे वैल्यू कैलकुलेट करी है ये एनथ टर्म होगी, ये तो हमें पता है, लेकिन इस एन की वैल्यू हमें नहीं पता। तो हम कह सकते हैं कि अब ए हमें पता है वो है थ्री, डी हमें पता है वो है ट्वेल्व, ए एन हमें पता है वो है सेवन सेवेंटी वन, लेकिन एन हमें नहीं पता। अब आपने देखा था कि हम इसे ए एन के इक्वल कैसे लिख सकते हैं, आपने प्रीवियस क्वेश्चन में सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सीखी हैं। तो हम इसे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ही लिख देंगे, लाइक ए एन का हमें फॉर्मूला पता है, वो होता है A plus N minus one multiplied by D. तो ए एन इक्वल होगा, यानी कि सेवन सेवेंटी वन इक्वल होगा A plus N minus one multiplied by twelve. So जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा डायरेक्टली, हम थ्री को लेफ्ट साइड शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा seven sixty eight equal N minus one multiplied by D, और डी यहाँ पे है हमारे पास ट्वेल्व, तो हम इसे लिख देंगे लाइक जब हम ट्वेल्व को सेवन सिक्सटी एट को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो एन माइनस वन इक्वल आ जाएगा हमारे पास seven sixty eight divided by twelve, और सेवन सिक्सटी एट को जब हम ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो वी विल गेट सिक्सटी फोर, यानी कि डिवाइडेड बाय ट्वेल्व इक्वल सिक्सटी फोर। तो एन माइनस वन की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी फोर और एन यहाँ से इक्वल आ जाएगा सिक्सटी फाइव के, यानी कि ये जो टर्म है हमारी ये सिक्सटी फिफ्थ टर्म है, यानी कि सेवन सेवेंटी वन जो है वो हमारी सिक्सटी फिफ्थ टर्म है इस एपी की।